हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो गीतकिनो.com में आपका स्वागत है आज मैं फिर से एक नाश्टे की रेसिपी लेकर आई हूँ इसे बनाना बहुत ही आसान है इंस्टेंट रेसिपी है इसे बोलते हैं चीज सूजी टोस्ट जिसमें हम चीज का इस्थमाल करेंगे सूजी का वेज इसे आपके डेली से मांगेंगे तो ऐसी चीज है जो बहुत ही बच्चों को पसंद आती है तो इसे बनाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप से सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बैल आइकन जिसे आपको ज़रूर क्लिक करना है ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुच जाए तो इसे बनाने के लिए हमें जो जो समान चीए वो मैं आपको बतायोती हूं मैंने यहाप अच्छे वाइड ब्रेड लिये है आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं, एक कप सूजी ली है मैंने बार Holy सूजी यहाप के पास समोटी सूजी है तो आप उसे मिक्सी मिक्राइंड कर लिंग 2 काट लिया है यहापर मैंने फ्रेश क्रीम का यूस किया है तो थुहंर्टमल आप चाहे तो घर की मलाई य तो आप यहां पर दही का यूज़ कर सकते हैं, एक शिम्ला मिर्चली है, इसे भी मैंने छोटा-छोटा काट लिया है, एक टमाटर इसे भी मैंने बारिक काट लिया है, नमक स्वादनुसार, हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर, अगर आप तीखा पसंग करते हैं, तो आप यहां पर हरी मेच का भी इस्तमाल कर सकते हैं, यहां पर मैंने थ्री टेबल स्पून बटर लिया है, और मैंने मौजरेला चीज लिया है, या पीजा चीज, प्रोसेस चीज, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, वो आप यूज कर सकते हैं, सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, इसके अंदर हम सूजी एड करेंगे, प्याज एड करेंगे, शिम्लामिर्च एड करेंगे, टमाटर एड करेंगे, नमक एड करेंगे, लालमिर्च एड करेंगे, अपने टेस्ट करेंगे करेंगे आप चाहे तो घर की निकाली हुई मलाई भी आड़ कर सकते हैं क्रीम की जगे अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमें एक ठीक बैटर बनाना है पतला नहीं होना चाहिए कि अच्छे से मिक्स कर लिया है यह मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें वन टेबल स्पून के करीब पानी एड़ कर दूँगे जादा नहीं एड़ करना है बैटर मारा थिक होना चाहिए इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसे ढख कर रखतेंगे दस मिनट के लिए ताकि जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाए दस मिनट हो चुके है हमारी सूजी अच्छे से फूल चुकी है एक बार चेक कर लेते हैं बैटर बिलकुट परफेक्ट है हमें इस तरह का गाढ़ा बैटर चाहिए अब मैं साइड में रक देती हैं बैटर ले ले लेंगे बैटर के ऊपर हमें इस लगाना है बैटर को इस तरह के से हम इस पे एक बैटर लगा देंगे एक कि आपको सारी जो ब्रेड हैं उन पर इसी तरीके से आपको ये बेटर लगाना है हम हम इसे सेक लेते हैं है यह मैंने गैस पे एक पैन रखा एए इस हम हलका सा्य बटर लगा देंगे और इस पे हम ये ब्रेट रख देंगे बैटर वाली साइड नीचे रखनी है और इसे हम दो से तीन मिनट तक पकने देंगे एक साइड से मीडियम फ्लेम पे पीछे भी बटर लगा देते हैं और इसे एक साइड से पकने देते हैं ये एक साइड से पक चुका है मैंने इसे पलट दिया है हम इसे दूसरी साइड से भी पकने देंगे और उपर से हम इस पे चीज ग्रेट कर देंगे आप इसे बिना चीज के भी खा सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगता है पर बच्चों को चीज बहुत पसंद है तो आप इस तरीके से डालेंगे तो बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा और बिल्कुल पर टाइम नहीं लगता है इंस्टेंट रेसिपी है जट पड़ बना सकते हैं जब भी बच्चे मांगे आप फटा फट बना कर दे सकते हैं अब इसे हम कवर कर देंगे दो से तीन मिनट तक इसे लो फ्लेम पे पकने देंगे जब तक की चीज मेल्ट ना हो जाए अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं हमारा टोस्ट बिल्कुल रेडी हो गया है इसी तरीके से हम बाकी के टोस्ट भी तैयार कर लेंगे हमारा जो दूसरा टोस्ट है वह तैयार होने वाला है इस पर मैंने चीज ग्रेट कर दिया इसे भी कवर कर देंगे दो से तीन मिनट तक पका लेंगे हमारा दूसरा टोस्ट भी तैयार हो गया है इसे बिल्कुल भी टाइम ने लगता है बनाने में बहुत ही इंस्टेंट रेस्पी है आप इसे जरूर ट्राय किजेगा और अब मैं जो नेक्स्ट टोस्ट बताने चारी हूं उसमें मैं चीज नहीं लगाँगी आपको दिखात लगते हैं दोनों साइट से मैंने से सेक लिया है और यह बिना चीज के भी बहुत टेस्ट लगते हैं तुमाइब को इसे कट कर के दिखाते हूं कितने बढ़िया टोस्ट बनेह coupon बहुत ही टेस्टी लगते है और बहुत ही आसान है ने जटपट तैयार हो चाते है बच्चो जादा से जादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ अपने रेलेटिव के साथ यह रेखिए मैंने यहां पर दोनों तरह के टोस्ट सर्व करके दिखाए हैं आपको चीज वाले और बिना चीज वाले तो जो भी आपको पसंद आए वह आप बना सकते हैं बचों को बहुत ही पसंद आते हैं और रेस्पी ट्राइ कीजेगा अगर पसंद आती है तो कमेंट जरूर कीजेगा